Welcome back from the break viewers. अब वक्त हुआ जाता है हमारे debate सेगमेंट का, जिसको हर कोई कासिम भाई का सेगमेंट कहता है। आज हमारा राउंड 2 शुरू हो गया है, 3 पार्टिसिपेंट शामिल हैं, 2 सेलेक्ट होंगे, एक घर चला जाएगा या जाएगी। जी कासिम भाई।
जी, आज का टॉपिक है क्या बहू बेटी नहीं होती, और पहले हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं अनीका अमजद। बेटा आप गवर्नमेंट कॉलेज से आपका ताल्लुक है जी?
पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस से।
अच्छा, यहाँ गलत लिखा हुआ, कोई ऐसी बात नहीं। आप रेडी हैं?
जी सर।
बिस्मिल्लाह कीजिए।
अफसोस का मकाम है सदर ज़ी वक़ार कि तारीख़ में बेटी की अज़मत बहू की सूरत में नज़र आती है। वजह यह है कि बेटी को हमेशा पराया धन कहा जाता है। सदर ज़ी वक़ार, बेटी हमेशा पराया धन नहीं होती है। बेटी वो है जो जब भी ससुराल जाती है तो ससुराल में उनकी इज्जत बन जाती है। बेटी वो है जो ससुराल में हर दुख और सुख में उस घर की सिपा सालार बन जाती है। सदर ज़ी वक़ार, बहू एक कलंक समझे जाने वाला ऐसा रिश्ता है जो हर बेटी के सर पर रख दिया जाता है, लेकिन आज तक तारीख में ये ताज कभी बहू के सर पर नहीं रखा गया। सदर ज़ी वक़ार, तारीख में लेडी डायना के किरदार को देखते हैं तो वाज़ेह होता है कि उसको भी बहू ही समझा गया, बेटी का मकाम नहीं दिया गया। उसको बेटी का मुकाम दिया जाता तो आज उसकी मौत का वाक़या रोनुमा ना होता। सदर ज़ी वक़ार, हमारे माशरे में बेटी को जायदाद की खातिर उसकी शादी कुरान से करा दी जाती है, तो ऐसे माशरे में बहू को बेटी का किरदार कैसे दिया जा सकता है? आशियाने की बात करते हो, दिल जलाने की बात करते हो, देखकर रंजो अलम मुस्कुराने की बात करते हो। सदर ज़ी वक़ार, बहू को एक कमज़ोर ज़ात समझा गया है, लेकिन आज भी इंसानियत के एक दरवाज़ा थपेड़े मार रहा है कि तुम बहू को बेटी का दर्जा देकर तो देखो, वही बहू ये दर्जा संभालते ही बेटी से ज़्यादा तुम्हारी खिदमत करेगी। सदर ज़ी वक़ार, तारीख़ इस्लामी में नज़रें दौड़ाएँ तो बहू का तज़किरा कहीं नहीं मिलता। क्यों? क्योंकि बहू को इस्लाम में बेटी का दर्जा दिया गया। सदर ज़ी वक़ार, अगर हम उसवा हसना पर अमल करते हुए बेटी को बेटी का दर्जा देंगे तभी हम बहू को भी बेटी का दर्जा दे सकते हैं। सदर ज़ी वक़ार, हम लोग अपने रवैयों को मस्बत रखें और दूसरे घर से आने वाली बेटी को अपनी बेटी समझें तो बेटी को बहू का दर्जा ज़रूर दिया जा सकता है।
बेटी जब ससुराल जाती है, अचानक बेटी से बहू बन जाती है। कल तक जो उड़ती थी मस्त हवाओं सी, आज ससुराल में बन सी जाती है। अचानक बेटी बहू बन जाती है, अचानक बेटी बहू बन जाती है। सदर ज़ी वक़ार, आखिर में मैं ये पैगाम देना चाहूँगी कि भारत के अंदर जो कोरोना वायरस की लहर दौड़ रही है, हम भारत में इस मुश्किल घड़ी में उसके साथ हैं। पाकिस्तानी अवाम को मैं ये मिसाल देना चाहूँगी कि एहतियात करें, और ये पैगाम भी दूँगी, एहतियात करें और इस बीमारी से मुत्तहिद होकर लड़ें। शुक्रिया, आपकी समाअतों का बेहद शुक्रिया।
शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया बेटा। नेक्स्ट पार्टिसिपेंट्स हैं शाहजेब गजनफर, इनका नाम है और इनका ताल्लुक कायद आज़म यूनिवर्सिटी से है। अच्छा, ये आज मेरा ख्याल है सबके गलत लिखे गए हैं, मैं नहीं अब बोलूँगा <laughs> किस से हैं।
आज सबके नाम आगे पीछे हो गए।
अच्छा जी, आप रेडी हैं बेटा?
जी।
बिस्मिल्लाह कीजिए।
सदर आली वकार, एक बेटी, घर का चिराग, आंगन में खिलता गुलाब, अम्मा की दुलारी, बाप की लाडली, भाई की प्यारी, आंगन के पेड़ पर लगे झूले को झूलती हुई वो शरारती चिड़िया, एक रोज़ अपने बाबा का टूटा चश्मा, अम्मा की चादर, भाई का कलम और उनसे वाबस्ता वो तमाम यादें समेटे हुए अपने बाबुल का आंगन सूना करके किसी और के आंगन में चांद बनकर चमकने के लिए बहू के रूप में अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत करती है। सदर आली वकार, दूसरी ओर शामियाने बजाकर उस चांद सी दुल्हन को खुशामदीद कहा जाता है, पर आली वकार दिन चार नहीं गुजरते उसी चांद पर ग्रहण लगना शुरू हो जाता है। ससुराल वो कौम बन जाते हैं जो बहू के रूप में मनो सलवा चाहते हैं। ससुराल के एक एक फर्द की जिम्मेदारी उस नाजुक कंधों पर डाल दी जाती है। उसके हर काम में नक्स, उसकी हर बात पर ताना देकर जिंदगी उसके लिए अजीरन और कठिन बना दी जाती है। सदर आली वकार, फिर होता यूं है कि मेरे दोहरे मयार के मुआशरे में मुनाफ्कत अरूज पर आती है कि जिस मुआशरे में बहू की भी वही उम्र जो बेटी की उम्र, बहू की भी वही तालीम जो बेटी की तालीम, बहू की भी वही जिम्मेदारियां जो बेटी की जिम्मेदारियां, तो फिर बेटी की तरबियत पर नाज और बहू की तरबियत पर ताने और सवालात। तो मैं कहता हूँ ज़रा प्यार से बेटी कहकर पुकारो उसे, बहू भी मुस्कुराना चाहती है। सदर आली वकार, फिर मैं तस्वीर का दूसरा रुख देखता हूँ। क्या।
Welcome back from the break viewers. Al Noor Orchard presents Noor Ramzan. जी कासिम भाई, वक्त कम मुकाबला सख्त।
जी हमारी लास्ट पार्टिसिपेंट्स हैं सईदा लाइबा जैनब, इनका ताल्लुक गुलाब देवी फार्मेसी इंस्टीट्यूट जो है उससे है। आप रेडी हैं बेटा? बिस्मिल्लाह कीजिए।
ज़ी वकार, औरत के बहुत से रूप होते हैं। औरत बेटी के रूप में घर की रौनक होती है, बहन के रूप में भाई पर निसार होती है, माँ के रूप में एक सायादार दरख्त, बीवी के रूप में खिदमत गुजार शरीक हयात, भाभी की शक्ल में अच्छी दोस्त और नन की शक्ल में हमराज है जनाबे वाला। लेकिन औरत का एक रूप ऐसा होता है कि जिसके बारे में जिक्र तो बहुत होता है, लेकिन जनाबे वाला जब औरत इस रूप में ढलती है तो न जाने क्यों हम उसे तस्लीम नहीं करते। वो रूप है बहू। मोहब्बतों और अरमानों से सजी डोली में बैठी बाबा की लाश दुलारी एक दिन बहू बन जाती है। लेकिन ये खोखला मुआशरा बेटी को धूमधाम से बहू तो बनाता है, लेकिन बहू को बेटी तस्लीम नहीं करता। बेटी जो मोहब्बत की देवी है, जब वो बहू बनती है तो उसे नफरत की मूरत बना दिया जाता है। आली जनाब, दो खानदानों के हुए समझौते को निभाती, बाप की पगड़ी की आन को बढ़ाती, जमाने के रवायात और न जाने कौन कौन से ऐसे हक जो उसे मिलने चाहिए उससे बेहक रहती है। आली जनाब, दर्द सहने में कमाल रखती है, सिवाय खुद के वो सबका ख्याल रखती है। हाँ, नाजों से पली बाबा की ये लाडली बेटी, जाने कैसा ज़ब्ते कमाल रखती है। आली जनाब, आंख में नम, लब पे तबस्सुम उसकी, फिर भी वो ज़ब्ते कमाल रखती है। आली जनाब, क्यों ये इल्मिया बन चुका है कि दामाद अच्छे हैं, बेटियों को खुश रखते हैं, लेकिन बेटे जो बहुओं को खुश रहते हैं उससे सब नाराज। आली जनाब, मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो माँ है वही सास है, तो फिर माँ क्यों अच्छी और सास क्यों बुरी? जब बेटी बहू बनती है तो वही बहू है, तो फिर बेटी क्यों लाडली, बहू क्यों बुरी? आली जनाब, बदलना है तो सोच को बदलना है।
कि एक अच्छी बहू, एक अच्छी बेटी, एक अच्छी बीवी, एक बाकिरदार माँ, एक बाहया बीवी और माँ बनती है, और एक अच्छी माँ ही एक अच्छे मुआशरे की बुनियाद रखती है, तो फिर वो ही एक अच्छी बहू, एक अच्छी बेटी बन सकती है। आली जनाब, भारत में कोरोना बहुत ज़्यादा फैलता जा रहा है, जिसके लिए हमें SOPs को फॉलो करना है, क्योंकि कोरोना से डरना नहीं, लड़ना है। मास्क लगाना है, हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करना है। बहुत शुक्रिया आपकी समाअत।
Thank you बेटा।
बहुत शुक्रिया बेटे, आप यहीं पे रहो, आ जाओ बेटा। और बाकी दोनों कंटेस्टेंट्स भी, अनीका और शाहजेब भी हमें ज्वाइन करें। कासिम भाई, अब जजमेंट का वक्त आ गया है।
मैं नंबर 1 ही बताऊंगा जी यहाँ।
3 से शुरू करते।
अच्छा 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 अच्छा, आज जो कह लीजिए अनीका बेटा आप नंबर 3 हो, और मैं हैरान हूँ कि आप आज आपकी एनर्जी लो थी। उस दिन आपका एक्सप्रेशन बड़ा मजबूत था, आप कंटेंट भी बड़ा अच्छा था, आज आपकी एनर्जी का लेवल वो नहीं था। कोशिश बहुत अच्छी थी, वेरी गुड। नंबर 2 जो है वो भी सईदा लाइबा जैनब है बेटा, वेरी गुड। थोड़ा सा कंटेंट की कमी थी, एक्सप्रेशन भी ठीक था, कोशिश बहुत अच्छी आपने की। और नंबर 1 है शाहजेब गजनफर, वेरी नाइस शाहजेब, बहुत अच्छा।
बहुत बहुत मुबारक हो शाहजेब, आपको गिफ्ट हैम्पर मिलेगा तीनों को अलनूर ऑर्चर्ड हाउसिंग स्कीम की तरफ से। बहुत बहुत मुबारक हो बेटा आपको। So Shahzeb is the one who is going to go ahead into the next round.
ji ji ji
Congratulations, बहुत बहुत शुक्रिया बेटा आपका, वेल डन। और जल्दी से मेरे ख्याल से गिफ्ट हैम्पर की भी तरफ, गिफ्ट हैम्पर कह रही हूँ, गिफ्ट हैम्पर तो दे दिए, अब हम जा रहे हैं उम्रे के टिकट की तरफ।
जी जी।
व्यूअर्स, जैसे कि आप जानते हैं डेली अलनूर ऑर्चर्ड कीमती इनामात से नवाजता है अपने कस्टमर्स को। प्लीज़ कस्टमर से रिक्वेस्ट है अलनूर ऑर्चर्ड हाउसिंग स्कीम के कि अपने बकिया वाजिबात 20 रमज़ान मुबारक तक क्लियर कर दें ताकि आप भी इस कुरानदाजी का हिस्सा बन सकें। फाइनल आज का जो गिफ्ट है, कीमती इनाम, जो सबसे कीमती इनाम है वो तो ऑफ कोर्स उम्रे का टिकट ही है, जिसका नाम हम अब अनाउंस करने जा रहे हैं।
अच्छा, ये नाम है जी मोहम्मद एहतशाम खान, इसके साथ स्लैश है इम्तियाज़ अकबर ख़ान, लाहौर से इनका ताल्लुक है और रजिस्ट्रेशन नंबर इनका है BLM 5278649। बहुत बहुत शुक्रिया जी, मुबारक।
बहुत बहुत मुबारक हो दोनों को, मोहम्मद एहतशाम खान एंड इम्तियाज़ अकबर खान को। कासिम भाई, आपसे वाक़या सुनना है, लेकिन वो हम ब्रेक के बाद सुनेंगे क्योंकि किचन में मेरी बड़ी प्यारी सहेली भी आ गई हैं, लेकिन किचन में जाने से पहले हमेशा कहती हैं कि हाथ धो के आना किचन में। अस्सलाम वालेकुम भाई। तो अब वक्त हो गया है अपने हाथ साफ करने का, डेटॉल साबुन या हैंड वॉश का इस्तेमाल करें ताकि आप अपने आप को 100 बीमारियां फैलने वाले जरासीम से महफूज कर सकें। ये बड़ी ज़रूरी चीज़ है। एंड बाय the way, हाथ मगरों धोने के लिए नहीं धोने, प्रॉपर तरीके से धोने हैं। नेल्स लंबे हैं तो उनको भी अच्छे तरीके से साफ़ करें। Very very important to wash your hands. And अगर हाथ नहीं धो सकते, पानी किसी वजह से अवेलेबल नहीं है, तो फिर अपने हाथों को thank you sanitise ज़रूर करें। डेटॉल का हैंड सैनिटाइज़र बेहतरीन है। और उसके साथ साथ जैसे कि आप जानते हैं, हमारे दीन में क्लियरली कहा है कि सफाई निस्फ़ ईमान है। कोरोना जैसी बीमारी से बचना है तो डेटॉल की डिसइंफेक्टेंट स्प्रे भी ज़रूर इस्तेमाल करें सर्फेसिस को साफ़ करने के लिए। इसमें डेटॉल का एंटीसेप्टिक लिक्विड जो है वो शामिल है, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। Thank you so much. Kitchen में अस्सलाम वालेकुम, शेफ़ हुमा किरमानी हमारे साथ हैं।
वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप?
अच्छा, मेरे लिए तैयार कर दिए हैं आपने चिकन पकौड़े सबरोसों के कि मैं इनको जल्दी से निकाल लूँ।
बिल्कुल।
तो हम इनको निकालेंगे अपने रोज़ पेटल के ज़ूप के ऊपर, जो अप टू 260 कैलोरीज को अब्जॉर्ब कर जाता है जब आप इसको यूज़ करते हैं। सो क्योंकि इसकी अब्जॉर्बेंसी बहुत अच्छी है, हम इसको रख के ऐसे अपने सबरोसो के चिकन पकौड़ों को निकाल लेंगे, जो बहुत ही खूबसूरत गोल्डन ब्राउन कलर के हैं। इफ्तारी का वक्त क्योंकि करीब है तो हमने सोचा कि जल्दी जल्दी से चीज़ें तैयार करें। सबरोसो के प्रोडक्ट्स को ज़रूर इस्तेमाल करें viewers, very very good quality hygienically made products, बहुत ही लजीज। एंड उसके साथ साथ अगर आपने इनकी चिकन कचौरियाँ नहीं ट्राई की तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वो ऑर्डर करने के लिए 042111722 477 पे आप कॉल कर सकते हैं। साथ में अगर इन चिकन पकौड़ों के आप मिचल्स टमाटो केचप या Mitchell's chilli garlic sauce use करें या इनकी इमली की चटनी यूज़ करें तो क्या ही बात है। And of course milk pack cream, milk pack cream का भी आज हम इस्तेमाल कर रहे हैं, if I am not mistaken, अपनी डिश के अंदर, अपने सॉस के अंदर।
बिल्कुल।
मिल्क पैक क्रीम 3 डिफरेंट किस्म की अवेलेबल है मार्केट में। इसमें कोई भी वेजिटेबल फैट एडेड नहीं होता, 100% डेयरी क्रीम है, रेगुलर क्रीम भी है, ब्रेकफास्ट क्रीम भी है, व्हिपिंग क्रीम भी है। इन सब को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका great consistency and great texture है, आप इसको ज़रूर इस्तेमाल करें, बहुत ही लजीज है। एंड हमने जो फ्राई किए हैं अपने सबरोसो के चिकन पकौड़े, वो कश्मीर कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति में किया है। बहुत ही 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट से तैयार किया हुआ, 1962 से हमारा साथ निभा रहा है। और ज़रूर कश्मीर कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति का इस्तेमाल करें। इसमें vitamin A and vitamin D3 भरपूर क्वांटिटी में है शामिल। एंड ऑफ कोर्स ठंडी ठंडी कोक के साथ आप बनी हुई हमारी चीज़ें अगर ट्राई करेंगे तो क्या ही बात है। तो हमारा मेन्यू क्या है आज का?
अच्छा जी, आज मैंने ग्रिल्ड चिकन बनाया है, कॉजन मैरिनेशन उसके ऊपर की थी।
साथ में मैश्ड पोटैटोज़ हैं, लेकिन जो है क्रीम के साथ आज मैं सॉस बना रही हूँ। मशरूम है मेरे पास, फ्रेश मशरूम्स हैं और बहुत इजी क्रीमी सॉस है। नॉर्मली हम रेस्टोरेंट्स में जाके खाते हैं।
बिल्कुल, हम ब्रेक की तरफ जाएंगे, किचन में आके मैं आपसे रेसिपी थोड़ी देर बाद लूंगी, लेकिन ठंडी ठंडी टैंग ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। रमज़ान 2021 में 5 डिफरेंट फ्लेवर्स हैं, ऑरेंज, मैंगो, मौसमी, पाइनएप्पल एंड लेमन पेपर, ज़रूर आप इस्तेमाल करें ठंडा ठंडा टैंग। मिलते हैं ब्रेक के बाद।
Welcome back. आज क्योंकि मौजू तोबा का था, तो तोबा के हवाले से ही एक वाक़या, किस्सा मैं आपसे बयान करने लगा हूँ। और ये किस्सा हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से मरवी है कि जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम से नाउमीद हो गए, मायूस हो गए कि वो अल्लाह की बारगाह की तरफ नहीं आ रहे और पलट नहीं रहे, सही रास्ते पे नहीं आ रहे, तो उन्होंने दुआ की कि ए मेरे रब, मेरी कौम तौहीद से फिर गई है, कुफर की तरफ आ गई है, तू अपना अजाब इन पे नाजिल कर दे। अल्लाह ताला ने इनकी तरफ वही भेजी और वही में कहा कि अजाब लाजमी आएगा। कौम को इन्होंने इशारा दिया कि अजाब आने लगा है और ख़ुद अपनी बीवी और दो बच्चों के साथ नैनवा के बाहर जो पहाड़ी थी उस पर जाके बैठ गए। आप पहाड़ी पे मौजूद थे और अजाब का इंतज़ार कर रहे थे। अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से ये कहा कि जहन्नुम के दरोगा को कहो कि जहन्नुम की जुलसा देने वाली हवा वो इनकी तरफ भेजी जाए। नैनवा की तरफ उसका रुख कर दिया गया। जिब्राईल अलैहिस्सलाम इस हवा का इशारा करने के बाद कौम अपनी आंखों से देखने लग पड़ी कि अजाब जो है वो सर पे आन पड़ा है। काली अंधेरी एक रात छा गई और अजाब सर पे आ गया। इस हालत में उस कौम के सब लोग इकट्ठे हुए और उन्होंने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को ढूंढना शुरू किया, वो ना मिले। जब वो ना मिले तो उन्होंने उसी वक्त इवन के अपने जानवर, बच्चे, घर सब को साथ मिलाया और साथ मिला के एक मैदान में इकट्ठे हुए और अल्लाह से तौबा करनी शुरू की, अपने चेहरों पे राख मल ली, गिड़गिड़ाना शुरू किया, इल्तिजा की, अपनी कम मायगी पेश की, अर्जी पेश की कि या बारी ताला हम भूल गए थे, हमें माफ़ फरमा दे, तू अपना करम करने वाला है, फजल करने वाला है, गुनाहगारों को बख्शने वाला तू ही है। उसी वक्त वो अजाब टल गया। और ये वाक़या हमें बताता है कि जो हालत आज दुनिया की हुई पड़ी है, भारत में, लोग मर रहे हैं और कोरोना की वजह से सारी दुनिया बड़ी परेशान है। लाहौर के सारे हॉस्पिटल्स भरे हुए हैं, पाकिस्तान में बड़ा शदीद स्ट्रेस है, दुनिया के कई ममालिक में ऑक्सीजन की शदीद कमी है। ये वो वक्त है कि हमें इज्तिमाई तौबा करनी चाहिए। तारीख़ में अगर अज़ाब यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम से हट गया इज्तिमाई तौबा की वजह से, सच्ची तौबा की वजह से, तो हमें भी सच्ची तौबा करनी चाहिए। मिल के आज अल्लाह से इल्तिजा करनी चाहिए कि या बारी ताला, हम जो भी हैं बड़े गुनाहगार ठहरे, 100 कमियां हम में हैं, लेकिन हम तेरे बंदे हैं, हमारे गुनाह जितने भी ज़्यादा हैं तेरी रहमत तो बहुत वसी है, तू तो फजल करने वाला रब है। और या बारी ताला अगर सब नेकी होते तो फिर माफ़ी कौन मांगता। हम अपने इन्हीं चेहरों के साथ, इन्हीं गुनाहों के साथ तेरे से माफ़ी मांगते हैं। पहले भी तू माफ़ करने वाला है, आज भी तू माफ़ करने वाला है, और तू तो रब खुश होता है। हमें तो बिशारत मिली सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अहदीस रसूल में पता लगा कि जब मेरा बंदा पलटता है तो मैं खुश होता हूँ कि वो पलटा और तौबा की तरफ आ गया। हाज़रीन मोहतरम, आज पलटिए, तौबा कीजिए, अल्लाह से माफ़ी मांगिए, अल्लाह माफ़ करने वाला है। और मेरी दुआ है अल्लाह हम सबको माफ़ कर दे, इस कोरोना जैसी वबा का ख़ात्मा हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
आमीन। क्या खूबसूरत दुआ पे हमारे भाई ने इस सेगमेंट को क्लोज़ किया। किचन में हम आ गए हैं। मिल्क पैक क्रीम जो है हमारी बहुत ही मज़े की सॉस में डाली जा रही है, जो by the way grilled chicken breast जो है सबरोसो का, वो हमने यूज़ किया है। ये देखिए व्यूअर्स, बहुत ही मज़े का, बड़ी खूबसूरती से उस पर ग्रिल मार्क्स भी दिए गए हैं। और अब इसके ऊपर हम डालने लगे हैं ये क्रीमी सॉस। हाँ जी, जल्दी से सॉस की रेसिपी।
अच्छा जी, क्रीमी सॉस की रेसिपी मैं बता दूं, आप कोई भी वेजिटेबल्स कर सकते हैं साथ में। मैंने आज मैश पोटैटोज़ बनाए हैं और मैश पोटैटोज़ में भी मैंने थोड़ी सी क्रीम ऐड की है गार्लिक के साथ, सॉल्ट एंड पेपर टेस्ट के अकॉर्डिंगली आप डालिए तो
और हमने इसके अंदर कनौर का चिकन क्यूब भी थोड़ी सी डाली थी ना,
बिल्कुल, और टेक्सचर उसका इसीलिए इतना क्रीमी और इतना मज़े का है। इसी तरह सॉस जो है मैंने दूध और क्रीम, आपने क्रीम अभी मैंने जो मिल्क पैक की यूज़ की है, यही क्रीम यूज़ करनी है। दूध के साथ मशरूम मेरे पास थे, मशरूम मैंने सोते कर लिए थे गार्लिक के साथ और उसके अंदर दूध और क्रीम ऐड किया है। अभी उसको थिक कर रही हूँ मैं, टेस्ट के accordingly salt and pepper add किया है। और अभी जो हमारा चिकन रेडी है उसके ऊपर ये सॉस थोड़ी सी थिक होने के बाद ये मैं इसके ऊपर डाल दूँगी।
हम डाल दें।
लेकिन साथ में कोई सा भी अब हर्ब मेरे पास पार्सले था, मैं वो ऐड करूँगी और उसको सर्व करेंगे।
आप ओरेगनो भी डाल सकते हैं, थाइम भी डाल सकते हैं, by the way fresh mint भी डाल सकते हैं if You want, वो ज़रा डिफरेंट सा फ्लेवर आ जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
व्यूअर्स, ठंडा ठंडा टैंग आप देख रहे हैं साथ है। आज हमने कौन सा टैंग बनाया है?
आज मैंने पाइनएप्पल बनाया है क्योंकि हम ऑरेंज भी बना चुके थे इस हफ्ते में और मैंगो भी। मैंने कहा जी आज पाइनएप्पल हो जाए।
Absolutely lovely. और सबरोसो के चिकन पकौड़े भी आप देख रहे हैं सामने पड़े हैं, उसके नीचे हमने रखा है रोज़ पेटल का ज़ूप ताकि ऑयल जो है उसमें ड्रेन आउट हो जाए। जो ऑयल हमने इस्तेमाल किया वो कश्मीर बनास्पति एंड ऑयल है। एंड फाइनली ऑफ कोर्स ठंडी ठंडी कोक हमारे साथ हो, अगर कोका कोला तो क्या ही बात है, हर डिश का मज़ा डबल ट्रिपल हो जाता है। सो ये है हमारा आज का प्रोग्राम व्यूअर्स। मेरी तरफ से, चिकन काजिम की तरफ से, कासिम अली शाह की तरफ से और हुमा किरवानी की तरफ से खुदा हाफिज़ कहना चाहूँगी। और व्यूअर्स एक रिक्वेस्ट, एक इल्तिजा के साथ प्रोग्राम को क्लोज़ करूँगी। ऑफ कोर्स इसके बाद लाइव अजान होगी हमारे सेट के ऊपर, वो भी आप देखेंगे, कलाम भी होगा। लेकिन क्योंकि अब हम जा रहे हैं तो आज का ये प्रोग्राम करने का रीज़न जो हमारा टॉपिक था कोरोना वायरस, ये वबा, व्यूअर्स हमारे प्रोड्यूसर साहब, वन ऑफ our producers, कल वो बैठ के उनको बहुत से लोग क्लिप्स भेज रहे थे, इंडिया में जो हालात हैं, भारत में जो हालात हैं, तो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुए। फिर उन्होंने हमारे ग्रुप में मैसेज किया कि कल हमारा जो भी टॉपिक था हम उसे चेंज करके इसी पे बात करेंगे, क्योंकि संडे है, लोग घर होते हैं, टीवी देख रहे होते हैं, तो हमने लोगों को पॉजिटिव मैसेज देना है। हमारा आज का ऑब्जेक्टिव आपको डराना नहीं था व्यूअर्स, हमारा ऑब्जेक्टिव था आपको गाइड करना। देखें, अल्लाह ताला हम सबको कोरोना वायरस से बचा के रखे। कुछ ऐसे लोग हैं जो इस बीमारी में इस वक्त मुब्तला हैं, अल्लाह ताला उन सबको शिफा दे। और हमेशा याद रखें, prevention is better than the cure. कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा मास्क का इस्तेमाल करें, सोशल डिस्टेंसिंग को प्रैक्टिस करें। कुछ अरसा अगर हम सोशलाइजिंग और गेट टुगेदर से इज्तनाब करेंगे तो इससे नुकसान नहीं, फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। मोहब्बतें सिर्फ मिलने से नहीं बांटी जाती, एक दूसरा का ख्याल रख के भी मोहब्बतें बांटी जा सकती हैं। घर पे रह के तौबा करें, दुआ करें कि अल्लाह ताला इस पूरी दुनिया को इस वबा से भेजे और हमसाए मुल्क में जो हालात हैं और जो दूसरे ममालिक में हालात बद से बदतरीन होते जा रहे हैं, अल्लाह ताला उनको रिलीफ दे और आसानियाँ पैदा करे। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफ़िज़।
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد.